Hello everybody, this is Paras Mishra. हाँ जी, तो एक कुछ इस तरह का क्वेश्चन ना आपको एग्जाम्स में देखने को मिलता होगा। आप इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, इवन आप ग्रेजुएशन में भी अगर आपके पास english है तो देखने को मिलता है, जिसमें हमसे कहा जाता है explain the following stanzas with the reference to the context और एक्सप्लेन, ये तीन चीज़। अब जो ये तीन चीज़ है ना, ये क्या है ये मैं बता देता हूँ यहाँ पर। सबसे पहले एक्सप्लेन, उसके बाद आपका आता है यहाँ पर रेफरेंस और देन आता है कॉन्टेक्स्ट। तो ये क्या है, अगर आपने हिंदी में पढ़ा हो तो एक्सप्लेन यानी कि व्याख्या, व्याख्या जिसे आप सरलार्थ भी कहते हैं। रेफरेंस संदर्भ, सॉरी रेफरेंस जो हो गया वो आपका प्रसंग हो गया, प्रसंग। एंड देन जो कॉन्टेक्स्ट है वो हो गया आपका संदर्भ। तो आपने हिंदी में भी करा होगा, ऐसे जाते हैं ये। सबसे पहले लिखते हैं प्रसंग, संदर्भ और सरलार्थ। प्रसंग, संदर्भ, सरलार्थ। हम भी यहाँ पर यही है, ये बस english में है तो ऐसे ये क्वेश्चन दे देगा, एक आपको पैराग्राफ दे देगा बड़ा सा। मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है वो पैराग्राफ क्योंकि मैं लिखता तो टाइम वेस्ट होता। आप बस ये समझ लीजिए, मैं आपको एग्जाम्पल से इसमें आप समझ जाओगे आराम से। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जब ऐसा हो तो पैराग्राफ को पहले अच्छे से पढ़ लेना है, आपको चैप्टर आना चाहिए क्योंकि ये रट के नहीं होगा। कुछ लाइन्स है जो आपको एकदम फिट रखना है, उस जगह पे सेट कर देना है। अगर नहीं भी पता आपको स्टोरी तो भी आपको मार्क्स मिल जाएंगे। तो सबसे पहले इसमें हम लिखेंगे रेफरेंस। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ रेफरेंस। सबसे पहले आपने लिखना है रेफरेंस। रेफरेंस यानी कि प्रसंग। क्या लिखते थे हम हिंदी में प्रसंग में? प्रस्तुत काव्यांश हमारे हिंदी की पाठ्य पुस्तक जो भी आपका है वैसे ही इसमें भी लिखना होता है। आपका ये स्टोरी, स्टोरी जो होगा वो भी आ सकता है, पोएम जो होगा वो भी, सबका ऐसे ही है। तो एक stanza दे देता है तो वैसे ही हम करेंगे। तो हम यहाँ पर ऐसे लिखेंगे, these lines have been taken from, don't worry समझाऊंगा अभी, दी लेसन या फिर पोएम। अब अगर पोएम का stanza दिया होगा तो पोएम लिखोगे, लेसन का दिया होगा तो लेसन लिखोगे। जो भी आपका लेसन है या पोएम है, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है एक अनदर वुमेन नाम का पोएम है, उस पोएम का तो अनदर वुमेन, Written by Imtiaz Dharkar. अब देखो यहाँ पर मैं बताता हूँ, these lines have been taken from the lesson या पोएम। अगर लेसन होगा तो लेसन लिखेंगे, पोएम होगा तो पोएम लिखेंगे। जो भी पोएम का नाम होगा या लेसन का नाम होगा वो लिखेंगे। इसे ऐसे करके इस वाले कॉमे में जो अभी आप बोलते हो इसको एपोस्ट्रोफी या जो भी उसमें बंद कर देंगे। रिटर्न बाय जिसने भी लिखा होगा उसका नाम, बस इसमें चैप्टर का नाम और ये लिखना है, इतना लिख के बस छोड़ देना है। आपके एक नंबर तो हो गए फिक्स। देन रेफरेंस के बाद ये हमारा हो गया, क्या हो गया ये, इसको क्या बोलते हैं हिंदी में, प्रसंग। देन अब हमें करना है संदर्भ, तो कॉन्टेक्स्ट, इसको बोलते हैं कॉन्टेक्स्ट। अब इसमें क्या लिखना है, in this passage, in this passage या फिर stanza. अगर स्टोरी होगा तो पैसेज, पोएम होगा तो stanza. द राइटर या फिर पोएट। स्टोरी होगा तो राइटर, पोएम होगा तो poet. Describes about and then जो भी आपका टॉपिक होगा, जो भी आपका स्टोरी होगा, अगर आपको उसकी समरी पता है तो आप उसे कम से कम दो लाइन में आप उसे शॉर्ट फॉर्म में लिख देंगे यहाँ तक। देन उसके बाद हमें लास्ट में क्या करना है, एक्सप्लेनेशन। अब एक्सप्लेनेशन में क्या लिखना है, इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि क्या कह रहा है उसमें, आपने अगर पढ़ा हुआ है, क्योंकि बहुत सारे पोएम होते हैं, बहुत सारे स्टोरी, तो सबका तो करवाना इम्पॉसिबल ही है एकदम, कुछ भी कोई भी नहीं करवा पाएगा सारे। आप कौन से क्लास में हो सबका सेम ही होता है, तो इसलिए तो इसमें हम यहाँ से शुरू करेंगे। In these lines the poet या writer says that and then आपको जितने भी लाइन का है उसमें आपको लिख देना है पूरा, कम से कम फिर भी आपको यहाँ तक इतना लिखना है, यहाँ तक।
बस दैट्स इट, इतना ही है। तो एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, इस टाइप के क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं आपके, जिसमें कहता है आपको प्रसंग, संदर्भ, सरलार्थ सब कुछ डिस्क्राइब करना होता है। एक stanza दे देगा आपको या एक लाइन कुछ भी एक पैराग्राफ दे देगा, उसको मैंने यहाँ पे डैश डैश में शो किया है। देन रेफरेंस यानी कि प्रसंग, इसमें आपको पोएट और पोएम का नाम लिखना है और बताना है। और देन कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट तो कॉन्टेक्स्ट यानी कि संदर्भ, किस बारे में ये stanza डिस्कस कर रहा है, पोएम किस बारे में डिस्कस कर रहा है वो नहीं है, स्टोरी किस बारे में डिस्कस कर रहा है वो नहीं, stanza किस बारे में डिस्कस कर रहा है। एंड देन एक्सप्लेनेशन यानी कि व्याख्या या सरलार्थ जिसको आप कहते हो। तो in these line the poet, in these lines या stanza दो जो भी आपको लिखना है वो पोएट या राइटर सेज डैट, और जो भी कह रहा है वो, वो आपको लिख देना है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।